Gharelu upay में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको एक ऐसा स्वीट बताने वाले हैं जिसे खाने से पीठ दर्द में तुरंत राहत मिलती है। और अगर इस सर्दियों में अगर आप इसे खाएँगे तो और भी ज़्यादा राहत पाएँगे। अगर आप अक्सर कमर दर्द रहता है या आपके पीठ में दर्द रहता है, यह समस्या सर्दियों आते ही बढ़ जाती है तो आपको सौंठ के लड्डू खाने चाहिए। वैसे तो यह लड्डू जच्चा के डिलीवरी के बाद भी खाए जाते हैं। यहाँ पढ़ें सौंठ आगे हम आपको बताने वाले हैं सौंठ की लड्डू बनाने की रेसिपी। तो इसके लिए जो सामग्री चाहिए उसे आप जान लीजिए। सौंठ 25 ग्राम, गुड़ 250 ग्राम, सूखा पका नारियल 50 ग्राम, गेहूँ का आटा 100 ग्राम, देसी घी 125 ग्राम, बादाम 35 ग्राम, गोंद 50 ग्राम, पिस्ता 10 से 12। अब बताने की, बनाने की विधि बताने जा रहे हैं आपको। गोंद के छोटे टुकड़े तोड़कर तैयार कर लीजिए। बादाम मिक्स बादाम मिक्सर में डालकर पीस लीजिए। पिस्ते को पतला पतला काट लीजिए। कढ़ाई में घी डालकर गरम कर लीजिए। थोड़ा घी बचा लीजिए। घी को मीडियम गरम कीजिए और गोंद को धीमी गैस पर भून लीजिए। गोंद फूलकर चार गुने आकार में हो जाती है। भुने गोंद को अलग प्लेट में कर लीजिए। बचे हुए घी में आटा डालिए और लगातार चलाते हुए मीडियम और धीमी आंच पर ब्राउन होने तक भून लीजिए। भुने आटे को अलग प्लेट में मिला निकाल कर रख लीजिए। कढ़ाई में दो चम्मच घी डालिए और पिघलने दीजिए। सौंठ में, सौंठ को घी में डालिए और धीमी आंच पर हल्का सा एक डेढ़ मिनट तक भून लीजिए। भुनी सौंठ को भुन, को भुने आटे वाली प्लेट में ही निकाल लीजिए। भुना गोंद ठंडा होने पर उसे प्लेट में ही बेलन की सहायता से पीस लीजिए। कढ़ाई में बारीक तोड़ा हुआ गुड़ लीजिए और धीमी आंच पर गुड़ को पिघलने दीजिए। गुड़ पिघलने पर गैस बंद कर दीजिए। पिछले गुड़ में आटा, सौंठ, गोंद, बादाम पाउडर, नारियल और पिस्ता डालकर सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिलने तक मिला दीजिए।
अब कढ़ाई को गैस से उतार लीजिए। हल्के गरम में ही मिश्रण के लड्डू बांध लीजिए। थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लाइए और दबा दबा कर लड्डू बना लीजिए। सौंठ के लड्डू हैं, ये सौंठ के लड्डू हैं, थोड़े छोटे ही बनाइए। सारे मिश्रण से इसी तरह लड्डू बनाकर तैयार कर लीजिए। इतने मिश्रण में लगभग 18 से 20 लड्डू बनकर तैयार हो जाएंगे। लड्डू को 2-3 घंटे तक खुले हवा में छोड़ दीजिए। लड्डू शुष्क हो जाए। लड्डू को कंटेनर में भर कर रख लीजिए और 2-3 महीने तक खाते रहिए। और ऐसे ही आप और भी लड्डू बनाकर खाते रह सकते हैं और आपकी अपने पीठ दर्द या कमर दर्द में आराम पा सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें। और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव आपके मन में आ रहे हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।